BJP के फायर ब्रांड नेता संगीत सोम ने मुरादाबाद में एक बयान दिया है जिसमें यह कहा है कि अगर कानून का पालन नहीं करा तो अधिकारियों को जूते से पिटवाऊंगा। ये बयान का मामला लगातार तूल पकड़ता जा रहा है। इस पर हम बात कर लेते हैं RLD के राष्ट्रीय महासचिव राजेंद्र शर्मा जी से। राजेंद्र जी, इस तरह के बयान आप देख रहे हैं?
जनतंत्र में जनप्रतिनिधि का काम है जन समस्याओं को उठाना, जाति न होने देना, मगर बातचीत के ज़रिए, धरना प्रदर्शन के ज़रिए यहाँ तक तो गुंजाइश है, मगर ये कहना कि मैं उसको जूतों से पिटवाऊंगा या पीटूंगा, मेरी राय में तो निंदनीय है और ये किसी भी अच्छे जनप्रतिनिधि की निशानी नहीं है। ये तो वो देश है जो गांधी जी ने कहा, मैं तो वाणी की हिंसा को भी हिंसा मानता हूँ, वाणी की हिंसा को भी हिंसा मानता हूँ। यदि हम जूते मारने की या मारने की बात करें, जब समाज में तो एकदम वातावरण ख़राब हो जाएगा। और जब हम मतलब कोई जनप्रतिनिधि या जनसेवक ऐसी बातें करेगा तो समझो कि अव्यवस्था को जन्म देना है और समाज विकृत हो जाएगा।
हम्म। अभी एक उनकी ऑडियो भी वायरल हुई थी जिसमें एआर को वो धमका रहे थे कि दिमाग ठीक कर दूंगा तुम्हारे, जहां हो वहां से उठा लाऊंगा।
वो पता नहीं क्यों इस पद्धति को शायद बेहतर मानते हैं। मैं तो नहीं मानता कि ये पद्धति या बातचीत या तौर तरीका अच्छा है और नहीं ये प्रभावशाली होता है। काम तो हमने भी किया और हमारा ज़माना तो मैं मानता हूँ स्वर्णिम ज़माना रहा और मैं नहीं जानता चालीस सालों में इस ज़िले में कोई अधिकारी रहा हो, चाहे वो कोऑपरेटिव का हो, कृषि का हो, प्रशासनिक अधिकारी हो, जिसने मुझे नहीं लगता जब मैंने जायज़ बात की किसी ने न मानी। और मैं हमेशा प्यार से ही कहा और जो सम्मान मुझे मिला तो मैं तो अपने आप को गौरवशाली मानता हूँ। यहाँ का अधिकारी सदैव हमको कोऑपरेट करता रहा। जितना काम हमारे काल में है वो शायद किसी के काल में कम होगा।
समाजवादी पार्टी के विधायक हैं महबूब अली, उनका भी एक बयान आ रहा है कि मुगल साढ़े आठ सौ साल है वो नहीं टिक पाए, BJP तो अब चली जाएगी, हमारी आबादी बढ़ रही है, इनका राज खत्म होगा, हमारा राज आ जाएगा, इस तरीके के बयान।
ये भाषा सांप्रदायिकता को ताकत देती है, अव्यवस्था को ताकत देती है और ऐसे लोग मेरी राय में समाज को बनाने नहीं, समाज को बिगाड़ने का काम करते हैं। मैं उनके इस बयान की तो घोर निंदा करता हूँ और उम्मीद करता हूँ, मेरा उनसे व्यक्तिगत संबंध भी है कि वो ऐसी चीज़ों पर माफ़ी मांगें और समाज के निर्माण को अच्छा वातावरण बनाने के लिए प्रयास करें।
लेकिन अभी अचानक से आप देख रहे हैं कि कुछ दिन से ही इस तरह की बयानबाजी शुरू हो गई है। महबूब अली का इस तरीके का बयान, हमारी आबादी बढ़ रही है, हम ये कर देंगे, इस तरह की तमाम चीज़ें आ रही हैं। क्या लग रहा है ऐसे बयानों के पीछे?
नहीं, ये बयान देकर को तो सांप्रदायिकता को जब वो बयान देंगे तो हिंदू सांप्रदायिक भी ये बयान देंगे। ऐसे लोग हमेशा सांप्रदायिकता को बढ़ावा देते हैं और दोनों ही सांप्रदायिकता खराब है, चाहे हिंदू सांप्रदायिक हो या मुसलमान सांप्रदायिक हो। मैं मानता हूँ दोनों ही इस मामले में अच्छा काम नहीं करते। ये देश ये देश समता समानता से चलेगा, सेकुलरिज्म से चलेगा। भारत को जो गांधी नेहरू ने बनाया था उस रास्ते पर चलेगा। चौधरी साहब जैसे लोग सदैव समाज के निर्माण और बनाने का काम करते रहे। यदि ईमानदारी से हम चाहते हैं, देशभक्त हैं, देश को बनाना चाहते हैं, चौधरी साहब का रास्ता, गांधी का रास्ता है, आज भी उचित रास्ता है।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखिए, RLD के राष्ट्रीय महासचिव हैं राजेंद्र शर्मा जी। किस तरीके से संगीत सोम के बयान की बात हो या फिर महबूब अली के बयान की बात हो, उनका सीधा कहना है कि महबूब अली अपने इस बयान के लिए माफ़ी मांगे, इस तरीके के बयान नहीं देने चाहिए, इससे समाज में कहीं ना कहीं विद्वेष फैलता है।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।